नमस्कार किसान भाइयों, मैं विकास गौड़, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके लिए अपना chipsona आलू दिखाऊंगा, जो कि लगभग आज सत्तर दिन का हो चुका है। और इसकी बुआई की थी हमने 29 अक्टूबर 2022 को और आज तारीख है 7 जनवरी 2023। तो आज हम देखेंगे लगभग सत्तर दिन के आसपास हमारे आलू का जो Size है वो क्या हो चुका है और इसमें मैंने क्या क्या लगाया है वो मैंने आपको बता दिया है। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ, लेकिन उससे पहले एक ज़रूरी बात मैं आपको बोलना चाहूँगा। कल मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने सेंटा, कल्टार, लियोसिन या चमत्कार तीनों पीजीआर के बारे में बताया था। तो काफ़ी लोगों ने कमेंट भी की थी कि इनसे किसान बर्बाद हो रहे हैं, ये हो रहे हैं, वो हो रहे हैं। तो मैं आपके लिए एक बता दूं कि जो मैंने आपको वो बताया था वो मैंने ये बताया था कि उसमें काफ़ी लोग लगा तो रहे हैं, लेकिन उसका तरीका यह लगाने का ना तो मैंने ये कहा था कि इससे ही आपका आलू फूलेगा। बाद में अगर पूरी वीडियो देखे तो आपको सब पता पड़ जाए। काफ़ी लोग फिर भी ऐसी कमेंट कर रहे हैं तो कोई बात नहीं है, तो हम अपना काम अपना जारी रखेंगे। तो आइए मैं आपको दिखाता हूँ हमारे chipsona वन का Size क्या है इस समय सत्तर दिन पे। तो आइए भाई दिखाइए सामने से।
अब देखेंगे किसान भाइयों, एक पौधा निकाल के chipsona वन आलू है, लगभग सत्तर दिन के आसपास का हो चुका है। और मैं आपको एक पौधा ही दिखाता हूँ। देखिए एक पौधे से हम नहीं देख सकते कि आलू का Size कैसा है, फिर भी मैं आपको दिखाता हूँ। और आप बताइए नीचे कमेंट में आलू का Size कैसा है और इसका कितना एवरेज आ सकता है, आपको नीचे कमेंट में बताना है।
तो किसान भाइयों ये वाला Size है अभी हमारा सत्तर दिन पे, और मैं आपको ट्यूबर गिन के बताता हूँ। और मैं आपको ट्यूबर गिन के बताता हूँ, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात तो इसमें लगभग एक से Size है। आप देखो बड़ा ध्यान से देखोगे तो आपको एक Size दिखेंगे। और ये जो है ये किर्री Size है। तो अगर ऐसा भी Size बनता है सत्तर दिन पे तो ये भी काफ़ी कम नहीं है, क्योंकि पौधा आप देखोगे तो पौधा ज़्यादा बड़ा नहीं है। chipsona वन का पौधा इतना बड़ा जो आप देख रही हो काफ़ी छोटा chipsona वन का, लेकिन इसके बावजूद भी जो Size है मुझे लग रहा है अभी इसमें टाइम है फूलने के लिए। तो ये तो हमारा सत्तर दिन पर chipsona आलू है जो कि आप देख पा रहे हो। तो किसान भाई इस पौधे की हाइट देखो काफ़ी कम है, लगभग दो फुट से ऊपर की नहीं है, दो फुट से नीचे की आपको देखने को मिलेगी। लेकिन अब ये पौधा जो है हमारा, अगर आलू के Size की बात करें तो आलू का Size यहाँ तक सही है सत्तर दिन में, लेकिन इसका अगर हमने पौधा बचा लिया तो आलू काफ़ी अच्छी तरह से फूल जाएगा। अगर पौधा मर गया तो आलू ये नहीं फूलेगा। तो इसमें अब हमें फंगीसाइड का यूज करके चलना चाहिए, क्योंकि जनवरी का महीना पूरी तरह बीमारी वाला है, एक तरह का ये मान सकते हो। बीस जनवरी तक तो बीमारी काफ़ी ज़्यादा लगेंगी आलू में, बीस जनवरी तक इसको बचाना है। तो ये तो हमारा chipsona है। अब मैं आपको इसी खेत में जो suryaa बोया गया है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो चलिए वहाँ पे suryaa मैं आपको दिखाता हूँ।
तो हम जा रहे हैं suryaa आलू दिखाने,
तो किसान भाइयों अब हम दिखाएंगे आपके लिए अपना suryaa आलू। ये suryaa आलू उसी खेत में जिस खेत में chipsona आलू है, तो ये भी लगभग सत्तर दिन के आसपास हो चुका है। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ इसका क्या Size है। तो आइए मैं भी आपको दिखा देता हूँ। तो देखिए साइड वाला हम पौधा खोद रहे हैं जो कि आप देख रहे हो,
क्योंकि इसमें पानी ज़्यादा लगता है।
ई ई कहाँ है?
तो किसान भाइयों देखेंगे अभी कितना आलू है इसमें।
शायद तो बढ़िया।
किसान भाइयों ये देखिए, इसमें ये तो बनना है किर्री Size, और इसे देखने में मुझे तो काफ़ी हँसी आ रही है। और ये देखिए ये वाला Size और है इसमें, ये तीन आलू ये हैं, और इसमें ये आलू हल्का सा फट भी रहा है, इसमें बोरोन डालना पड़ेगा अब। आप देख रहे हो इसको, और देखते हैं एक दो मिट्टी में और हो।
नहीं है। अब बनाए तो नहीं है बस।
अब देखा तो किसान भाइयों ये देखिए, इसमें केवल ये तीन आलू हैं और एक पौधा आप देख लग, देख सकते हो कितना छोटा पौधा है। एक पौधे में केवल और केवल मोटे तीन आलू निकले हैं, और बाकी इसमें जो बनना है ये किर्री बनेगा या गुल्ला बनेगा, ये Size बनेगा जो कि आप देख रहे हो। तो देखिए जो कुछ है वो आपके सामने है, मैं इसमें कोई छुपाता नहीं हूँ। अगर इसमें दस भी आलू होते वो भी आपके सामने होता, और इसमें आज तीन आलू दिख रहे हैं तो ये भी आपके सामने है। तो किसान भाइयों ये हमारे suryaa का हाल है इस वाले खेत में जिसमें हमारा chipsona आलू है। और जो मैंने पहले suryaa दिखाया था अट्ठावन दिन वाला, वो दूसरा खेत है, उसमें भी आपको मैं बाद में दिखा दूंगा। लेकिन फिलहाल यही कंडीशन है हमारे suryaa आलू की। अब इसमें हमें पौधा ही बचाना है और कुछ नहीं करना है। और आलू फूलने को तो काफ़ी अच्छा चल रहा है, आप देख रहे हो सत्तर दिन में जो आलू बड़ा है वो तो बड़ा ही है, लेकिन अभी जो छोटे हैं इन पे हमें ध्यान देना है, इसके लिए पौधा हमें बचाना होगा। तो किसान भाइयों वीडियो कैसी लगी कमेंट में जरूर बताना, और ऐसी वीडियो हम आपके लिए लाते रहेंगे। वीडियो देखने के धन्यवाद, नमस्कार।